नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में किसी भी प्रश्न का हेडिंग कैसे बनाया जाता है। दोस्तों अगर आपको हेडिंग बनाने नहीं आता है या फिर आपको हेडिंग बनाने में कोई भी दिक्कत होता है तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी प्रश्न का हेडिंग कैसे बनाया जाता है। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और हेडिंग बना करके सीखते हैं। दोस्तों मान लीजिए आप एग्जाम के अंदर बैठे हुए हैं और आपको क्वेश्चन पेपर मिल गया है और आपके क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन आ गया कि लोदी वंश के पतन के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए, ये प्रश्न आ गया। अब दोस्तों आप इस प्रश्न का हेडिंग कैसे लिखेंगे, इसका उत्तर कैसे लिखेंगे, ध्यान समझिए। सबसे पहले आप क्या करेंगे कि इस प्रश्न को पढ़ेंगे और पढ़ करके समझने की कोशिश करेंगे कि प्रश्न क्या पूछ रहा है। तो प्रश्न कह रहा है कि लोदी वंश के पतन के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए, यानी कि जो लोदी वंश है इसका पतन कैसे हुआ, पतन के प्रमुख कारण क्या है, कारणों का उल्लेख करना है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहला हेडिंग क्या लिखेंगे, तो पहला हेडिंग दोस्तों हम लोग का हो जाएगा, मैं आपसे बार बार बताता हूँ कि पहला हेडिंग आप किसी भी प्रश्न का या तो आप परिचय लिखेंगे, या तो प्रस्तावना लिखेंगे, या तो भूमिका लिखेंगे, या परिभाषा लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस प्रश्न का पहला हेडिंग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस प्रश्न का पहला हेडिंग लिखेंगे भूमिका। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिख लेते हैं पहले भूमिका। इस प्रश्न का पहला हेडिंग हो गया भूमिका। अब दोस्तों भूमिका के अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, तो भूमिका के अंदर दोस्तों हम लोग लिखेंगे लोदी वंश के बारे में कि लोदी वंश का संस्थापक कौन है, लोदी वंश कब से कब तक चला, इसके बारे में हम लोग इसका भूमिका लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग दूसरा पॉइंट देंगे और दूसरे पॉइंट के अंदर हम लोग दूसरा हेडिंग लिखेंगे। यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे लोदी वंश का परिचय, क्योंकि अगर दोस्तों हमें लोदी वंश के पतन के बारे में लिखना है, अगर हमें लोदी वंश के पतन के बारे में लिखना है और इसके प्रमुख कारणों के बारे में लिखना है, तो इससे पहले हमें लोदी वंश के बारे में लिखना पड़ेगा कि लोदी वंश कौन है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग का दूसरा हेडिंग हो जाएगा लोदी वंश का परिचय। और प्रश्न के अंदर भी अगर आप देखें तो यहाँ पे तीन पॉइंट आपको नजर आएगा। पहला पॉइंट हो जाएगा आपका लोदी वंश, दूसरा पॉइंट हो जाएगा आपका पतन और तीसरा पॉइंट हो जाएगा प्रमुख कारण। यहाँ पे तीन पॉइंट दिया हुआ है जिसका यूज करके हम हेडिंग बनाएंगे। तो पहला पॉइंट हमारा क्या है, पहला पॉइंट है लोदी वंश। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लोदी वंश का परिचय लिखेंगे। तो हमारा दूसरा हेडिंग हो जाएगा दोस्तों लोदी वंश का परिचय, लोदी वंश का, लोदी वंश का परिचय। अब दोस्तों लोदी वंश के परिचय में हम लोग क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लोदी वंश का परिचय लिखेंगे कि लोदी वंश का परिचय क्या है, लोदी वंश का संस्थापक कौन है, लोदी वंश कब से कब तक चला, इसके अंदर कितने शासक थे, इसके बारे में हम लोग लिखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीसरा पॉइंट देंगे और तीसरे पॉइंट के अंदर दोस्तों हम लोग तीसरा हेडिंग लिखेंगे लोदी वंश के पतन के प्रमुख कारण, क्योंकि प्रश्न के अंदर पूछा गया है कि लोदी वंश के पतन के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने लोदी वंश का भूमिका लिख लिया, उसके बाद से लोदी वंश का परिचय हो गया। अब दोस्तों हम लोग लिखेंगे लोदी वंश के पतन के प्रमुख कारण, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक हमारा तीसरा हेडिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे लोदी वंश के, लोधी वंश के पतन के, लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण। ये दोस्तों हो जाएगा हमारा तीसरा हेडिंग। अब दोस्तों तीसरे हेडिंग के अंदर हम लोग किस तरीके से लिखेंगे उसको समझिए। यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने तीसरा हेडिंग लिख लिया, लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण। अब दोस्तों तीसरे हेडिंग के अंदर हम क्या करेंगे कि लोधी वंश का पतन कैसे हुआ, पतन के क्या क्या कारण है। तो इसके दोस्तों एक दो कारण नहीं, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। तो इसलिए क्या करेंगे हम तीसरे हेडिंग के अंदर पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर दो, इस तरीके से पॉइंट में दे करके इसका प्रमुख कारण लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहला पॉइंट देंगे और पहले पॉइंट के अंदर इसका पहला कारण लिखेंगे राजनैतिक कारण। इस तरीके से दोस्तों हम लोग बना बना के लिखेंगे राजनैतिक कारण। ये दोस्तों हो गया इसका पहला कारण, यानी कि लोधी वंश का पतन कैसे हुआ, इसका प्रमुख कारण क्या है। तो प्रमुख कारण में आप पहला कारण लिखेंगे राजनैतिक कारण। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे दूसरा पॉइंट देंगे और दूसरे पॉइंट के अंदर आप दूसरा कारण लिखेंगे कि लोधी वंश के पतन का दूसरा कारण क्या है। तो दूसरा कारण दोस्तों आपका हो जाएगा सामाजिक कारण। तो यहाँ पे दोस्तों आप लिखेंगे इसका सामाजिक कारण, यहाँ पे हो जाएगा सामाजिक कारण। ये हो गया दोस्तों आपका दूसरा हेडिंग, यानी कि लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण क्या है। तो पहला कारण आपका हो गया राजनीतिक कारण, दूसरा हो गया सामाजिक कारण। अब दोस्तों यहाँ पे आप तीसरा पॉइंट देंगे और तीसरे पॉइंट के अंदर आप तीसरा हेडिंग लिखेंगे कि लोधी वंश के प्रमुख कारण क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका हो जाएगा आर्थिक कारण। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिख लेंगे तीसरा हेडिंग हो जाएगा हमारा आर्थिक कारण। ये हो गया दोस्तों हमारा तीसरा हेडिंग। अब दोस्तों हम लोग चौथा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो चौथा पॉइंट के अंदर हम लोग का चौथा हेडिंग हो जाएगा दोस्तों लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण में हम लोग का चौथा जो हेडिंग होगा, चौथा हेडिंग हो जाएगा हम लोग का सैन्य कारण, यानी कि इसकी जो सैनिक थी सैन्य कारण भी हो सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे सैन्य कारण। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने चार हेडिंग लिख ली है, ध्यान समझिए। ये जो क्वेश्चन पूछा गया है कि लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण बताइए, तो प्रमुख कारण के अंदर दोस्तों हम लोगों ने सबसे पहले राजनीतिक कारण लिख लिया, उसके बाद सामाजिक कारण लिख लिया, उसके बाद आर्थिक कारण लिख लिया, उसके बाद सैन्य कारण लिख लिया, यानी सैनिक कारण लिख लिया। अब दोस्तों इसके अंदर हम लोग बना बना के क्या लिख सकते हैं, तो इसके अंदर अगर हम चाहें तो और भी बना के लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग पॉइंट नंबर पाँच देंगे और पॉइंट नंबर पाँच के अंदर हम हेडिंग लिखेंगे धार्मिक कारण, यानी कि धार्मिक कारण भी हो सकता है जिसकी वजह से लोधी वंश का पतन हो गया। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे धार्मिक कारण। दोस्तों देखिए किसी भी साम्राज्य की या किसी भी राजा के पतन में कोई एक कारण नहीं होता है, बहुत सारे कारण होते हैं। तो यहाँ पे जितने भी कारण हैं लोधी वंश के पतन में जितने भी कारण हैं उन सभी कारणों को हम लोग हेडिंग के रूप में लिखेंगे। तो पहले राजनीतिक कारण हो गया, सामाजिक कारण हो गया, आर्थिक कारण हो गया, सैन्य कारण हो गया, धार्मिक कारण हो गया। अब दोस्तों हम लोग अगला क्या लिखेंगे, तो अगला दोस्तों हम लोग यहाँ पे छठा पॉइंट देंगे और छठे पॉइंट के अंदर दोस्तों हम लोग लिखेंगे विदेशी आक्रमण, क्योंकि दोस्तों अगर किसी वंश का या किसी राजा का अगर पतन हुआ है तो उसमें विदेशी आक्रमण का भी बहुत बड़ा रोल हुआ होगा। तो इसलिए दोस्तों हम लोग यहाँ पे छठा पॉइंट देके छठा हेडिंग लिखेंगे विदेशी आक्रमण। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण लिख लिए, जिसमें हम लोग राजनीतिक कारण, सामाजिक कारण, आर्थिक कारण, सैन्य कारण, धार्मिक कारण और विदेशी आक्रमण लिख लिए। यानी कि हम लोगों ने बना बना के छः पॉइंट लिख लिए, जो कि लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण है। अब दोस्तों अगला हेडिंग हमारा क्या होगा, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने तीन हेडिंग लिख लिया है, वन टू थ्री, तीन हेडिंग हम लोग का हो गया। अब यहाँ पे हम लोग चौथा पॉइंट देंगे और चौथे पॉइंट के अंदर क्या लिखेंगे, तो पहले हम लोग प्रश्न को पढ़ लेंगे कि प्रश्न क्या कर रहा है। तो प्रश्न कह रहा है कि लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए, यानी कि यहाँ पे केवल लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण पूछा गया है, तो हम लोगों ने लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण लिख लिया है। अब यहाँ पे प्रश्न के अंदर कोई भी पॉइंट नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पे दोस्तों लास्ट में हम क्या करेंगे, लास्ट में यहाँ पे दोस्तों हम लोग निष्कर्ष लिख देंगे। तो यहाँ पे हमारा जो चौथा हेडिंग होगा, चौथा हेडिंग हमारा हो जाएगा निष्कर्ष। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने इस प्रश्न का जो है हेडिंग बना लिया है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको क्या करना है, प्रश्न को पहले पढ़ना है और पढ़ करके समझने की कोशिश करना है कि प्रश्न क्या पूछ रहा है। उसके बाद आपको समझने की कोशिश करना है कि प्रश्न के अंदर कौन कौन से पॉइंट्स है जिसका यूज करके आपको हेडिंग बनाना है। जैसे इस प्रश्न के अंदर आपका पहला हेड, पहला पॉइंट हो जाएगा आपका लोधी वंश, क्योंकि लोधी वंश के बारे में पूछा गया है। उसके बाद दूसरा पॉइंट हो जाएगा आपका पतन, पतन के बारे में पूछा गया है। तीसरा पॉइंट आपका हो जाएगा प्रमुख कारण। तो इसका यूज करके हम लोगों ने हेडिंग बनाया। जैसे किसी भी प्रश्न का अगर आप पहला हेडिंग लिखेंगे तो पहला हेडिंग आप डायरेक्ट नहीं लिख सकते हैं। पहला हेडिंग या तो आप परिचय लिखेंगे, या तो परिभाषा लिखेंगे, प्रस्तावना लिखेंगे, भूमिका लिखेंगे। तो हम लोगों ने पहला हेडिंग लिख लिया भूमिका। अब दूसरा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो दूसरा हेडिंग यहाँ पे पॉइंट में दिया हुआ है लोधी वंश। तो यहाँ पे हम लोग लोधी वंश का परिचय लिखेंगे, क्योंकि अगर आप किसी भी शासक का पतन के प्रमुख कारण लिखेंगे तो उससे पहले उसका परिचय लिखना बहुत ही जरूरी होता है कि वो किस वंश का था, कब से कब तक उसका शासन चला, तो इसके बारे में उसको परिचय लिखना बहुत ही जरूरी होता है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोगों ने दूसरा जो हेडिंग लिख लिया, यहाँ पे लोधी वंश का परिचय लिख लिया। अब यहाँ पे तीसरा हेडिंग क्या हो जाएगा, तो तीसरा हेडिंग दोस्तों हम लोग का हो जाएगा लोधी वंश के पतन के प्रमुख कारण, यानी कि जो लोधी वंश है उसके पतन के प्रमुख कारण क्या है। तो प्रमुख कारण के अंदर दोस्तों आप यहाँ पे राजनीतिक कारण, सामाजिक कारण, आर्थिक कारण, सैन्य कारण, धार्मिक कारण, विदेशी आक्रमण, छह कारणों को आप लिख लिए। उसके बाद से लास्ट में जब आपके पास कुछ भी नहीं बचा तो यहाँ पे दोस्तों आपने चौथा हेडिंग लिख लिया निष्कर्ष। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि पहला हेडिंग आपको भूमिका लिख लेना है, चौथा हेडिंग आपको निष्कर्ष लिख लेना है, और बीच में जो भी आप लिखेंगे बीच में आप वही लिखेंगे जो प्रश्न के अंदर पूछा जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने इस प्रश्न का हेडिंग बना लिया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए।